Hello to all of you. तो आज हम लोग बेसिकली लेकर आए हैं एक नया मॉड्यूल that is GST और मेरा नाम है Shah Alam. आप लोग मुझे जानते हो, बाय प्रोफेशन I am advocate और मैं बहुत सारी कंपनीज के साथ वर्क कर रहा हूँ और कई काफी समय से पढ़ा रहा हूँ। और अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना एक मॉड्यूल that is GST, जिसमें हम लोग जीएसटी का लॉ सीखेंगे। इसका ऑब्जेक्ट क्या है, हमें सीखना है जीएसटी की रिटर्न फाइल करना। और रिटर्न फाइल करने से पहले थोड़े थोड़े चीजें जो उसमें लिखी गई हैं, उसमें उसके लॉ के बारे में बारीकियाँ हैं, वो हमें सीखना जरूरी है, जो कि हम यहाँ पर सीख लेंगे। तो आज हमारी फर्स्ट क्लास है जो कि है जीएसटी की Introduction क्लास। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं जीएसटी की Introduction क्लास। ठीक है, आ, मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करता हूं अपनी। तो बेसिकली हम लोग स्टार्ट करते हैं अपनी जीएसटी की फर्स्ट क्लास, जिसमें सबसे पहले हम ये देखते हैं कि आखिर जीएसटी से पहले ये देखते हैं कि आखिर टैक्स क्या चीज होती है। तो टैक्स क्या होता है? टैक्स हमारे दो तरीके के होते हैं, एक होता है हमारा डायरेक्ट टैक्स और एक होता है हमारा indirect tax. Direct tax and indirect tax. अब ये बात आती है कि डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स हमने सुना तो कई बार है, लेकिन ये होता क्या है? आखिर डायरेक्ट टैक्स होता क्या है कि हमें समझ में नहीं आता। डायरेक्ट टैक्स मतलब जिसने डायरेक्टली अगर गवर्नमेंट को टैक्स जमा करा, डायरेक्ट टैक्स, और जो टैक्स हमने इनडायरेक्ट फॉर्म में दिया, मतलब हमेशा मेरे को स्टूडेंट से आप जवाब ये मिलता है कि सर जो इनडायरेक्टली दिया ना हमने वो इनडायरेक्ट टैक्स। नहीं नहीं नहीं, डायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है जिसका बर्डन जिसके ऊपर पड़ रहा है, जिसका बर्डन जिस बंदे के ऊपर पड़ रहा है, जो उसका बोझ उठा रहा है, उसी को गवर्नमेंट ने कहा है भैया तेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारे तक पहुँचाने की, इसकी इस बर्डन को किसी को तू शिफ्ट नहीं कर सकता। तो ये हमारा डायरेक्ट टैक्स होता है। डायरेक्ट टैक्स वो टैक्स होता है जिसका बर्डन जो उठा रहा है उसी के ऊपर जिम्मेदारी है उसको गवर्नमेंट तक पहुँचाने की। इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है जी? इनडायरेक्ट टैक्स होता है जिसका बर्डन जिसके ऊपर पड़ता है वो उस बर्डन को किसी और के ऊपर शिफ्ट कर देता है और कहता है कि तुम जमा करोगे गवर्नमेंट को, ये जमा करता है कोई और है। ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा कब होता है? कौन कौन सी कंडीशन में ये होता है, कौन कौन सी कंडीशन में ये होता है? पहली चीज, डायरेक्ट टैक्स लगता किसके ऊपर है, किस चीज के ऊपर लगेगा? तो डायरेक्ट टैक्स लगता है पर्सन के ऊपर, करेक्ट है। अगर कोई पूछता है आपसे क्वेश्चन, बेसिकली यहाँ पर हम लोग जो सीख रहे हैं वो हम सीख रहे हैं किसी, ये हमारा जो कोर्स करने का मतलब है वो इसलिए है कि कल को हम जब इंटरव्यू में जाएं तो हम आंसर दे सके जो हमारे टैक्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है डायरेक्ट टैक्स किस चीज पे लगता है, तो हमें बताना है। हर कोई बोलता है इनकम के ऊपर लगता है, नहीं, डायरेक्ट टैक्स लगता है पर्सन के ऊपर, करेक्ट, पर्सन के ऊपर। पर्सन कोई भी हो सकता है, इंडिविजुअल, जो डेफिनेशन में है डायरेक्ट टैक्स की, पर्सन का डेफिनेशन क्या है? पर्सन कोई भी हो सकता है, individual, company, partnership firm, association of person, body of individual, ये हमारे पर्सन के टाइप होते हैं। ऐसा कौन सा टैक्स होता है जो इसके ऊपर लगता है? वो एग्जांपल है इनकम टैक्स। इनकम टैक्स एक ऐसा टैक्स है जो कि डायरेक्ट टैक्स की डेफिनेशन में आता है। कैसे? देखो डायरेक्ट इनकम टैक्स क्या होता है? जिसकी पॉकेट मेरी कम हो रही है मतलब अगर इनकम टैक्स मुझ पे पड़ रहा है तो मेरी पॉकेट ही तो कम हो रही है, भार तो मेरे पर पड़ रहा है ना, बोझ तो मैंने उठा रखा है उसका, और गवर्नमेंट को जमा करने की ज़िम्मेदारी भी मेरी है, लेकिन क्या हम अपने आप टैक्स जमा करते हैं गवर्नमेंट को? नहीं। आप ये बोलोगे, सर, हमने तो अपना सीए को दे देते हैं, सीए जमा करता है। मान लीजिए सीए ने आपका टैक्स जमा नहीं करा और अगर आपके पास कोई नोटिस आया तो आप ये बोलोगे कि सर सीए ने नहीं जमा करा, आप उनसे पूछो, तो ऐसा नहीं चलेगा। गवर्नमेंट कहेगी हमें इससे मतलब नहीं है कि सीए ने जमा करा या नहीं करा, ज़िम्मेदारी भी आप ही की थी और आप ही का बोझ था, तो आप ही को हमारे तक पहुंचाना था, तो डायरेक्टली वो मेरे ऊपर लगा, वो वो बर्डन मैं किसी के ऊपर शिफ्ट नहीं कर सकता हूँ, इसलिए उस टैक्स को बोला जाता है डायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है? पहले क्या होता है उससे पहले ये समझना ज़रूरी है कि आखिर किस चीज़ पे लगता है। तो डायरेक्ट टैक्स हमारा दो चीजों पे लगता है, या तो गुड्स या तो फिर सर्विसेज। अभी तक हम ये देखें तो अधिकतर चीजों पे हम जो टैक्स देते हैं वो इनडायरेक्ट टैक्स देते हैं, मतलब इनडायरेक्ट टैक्स जो होता है अधिकतर चीजें ये तो होती है, अगर मैंने पेन खरीदा तो इस पे हमने टैक्स दिया, वो हमारा इनडायरेक्ट टैक्स है। वो कैसे इनडायरेक्ट टैक्स हुआ? देखो पॉकेट में मैंने इस पेन को खरीदा दस रुपए का, जिसमें मैंने जीएसटी दिया दो रुपए का, तो मैंने बारह रुपए का इसे खरीदा, तो मैंने जिस बंदे से ये सामान खरीदा है उसको मैंने पैसे दिए बारह रुपए, तो बर्डन मेरे पर आया, उस दो रुपए का टैक्स का बर्डन किसके ऊपर आया? मेरे पर। लेकिन उसको जमा उसको जमा करने की ज़िम्मेदारी किसकी है? सेलर की। मेरे पे से गवर्नमेंट नहीं पूछेगा कि भैया वो टैक्स कहाँ है, वो उससे पूछेगा जो सेलर है। इसीलिए इस टैक्स, इस बर्डन, इसको क्या बोलते हैं? इनडायरेक्ट टैक्स। जो बर्डन मेरे पास था वो मैंने वहाँ शिफ्ट कर दिया, अब वो अगर उसके पास, अगर वो आगे सामान, अगर मैंने जो सामान खरीदा है और अगर मेरे को वो बर्डन शिफ्ट करना है आगे तो मैं भी कर सकता हूँ। मैंने किसी को सामान बेचा तो जो मैंने बर्डन उठाया है उसको मैं आगे बेच करके उस बर्डन को रिलीज कर सकता हूँ, करेक्ट है ना? इसलिए इसको बोला जाता है इनडायरेक्ट टैक्स। अगर नहीं समझ में आया तो एक और एग्जांपल समझो, जैसे कि जैसे कि एक मैन्युफैक्चरर होता है, वो सामान बेचेगा किसे? होलसेलर को। होलसेलर किसे मिलता है? रिटेलर को। तो इसने जो सामान इसे बेचा, इसने जीएसटी चार्ज करा, तो बर्डन इसके ऊपर आया। मान लीजिए इसने दस रुपए का जीएसटी चार्ज करा इस मैन्युफैक्चरर ने इससे, तो दस रुपए इसने इसे दिए, इसने इसे कितने रुपए दिए? दस रुपए एज अ टैक्स। मान लीजिए टैक्स की बात कर रहे हैं, तो ये बर्डन इसके ऊपर आया, फिर इसने इसे सामान बेचा, करेक्ट है ना? तो इस बर्डन को इसने इसके ऊपर डाल दिया और ये दस रुपए भी रिकवर करे और एक्स्ट्रा टैक्स भी और लिया होगा। तो ये आगे की कहानी है, ये कैसे समझते हैं? बल इन शॉर्ट हम ये समझ सकते हैं कि यहाँ से टैक्स, इसका बर्डन इसने उठाया, इसने अपना बर्डन इसके ऊपर शिफ्ट कर दिया, तो ऐसे पूरी चेन बनती जाती है, इसलिए इसको बोला जाता है इनडायरेक्ट टैक्स। अब बात आती है कि आखिर अभी हम पढ़ क्या रहे, हमारा ऑब्जेक्ट है जीएसटी पढ़ना। अब जीएसटी पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जीएसटी से पहले क्या चल रहा था। भाई हम ये तो पता हो कि जीएसटी से पहले क्या चल रहा था, तभी तो आगे बढ़ने की कोशिश करें। क्या कमियाँ थी, इतना बड़ा कानून बदल हमने बदल दिया कि जीएसटी बहुत बड़ा भाई, बहुत बड़ा डिसीज़न था गवर्नमेंट का कि एक टैक्स का पूरा पूरा रूलिंग ही बदल दी। तो आखिर ये वजह क्या थी? तो पहले मैं जानना ज़रूरी है कि पहले क्या चल रहा था। तो पहले क्या चल रहा था देखो, पहले कौन कौन से इनडायरेक्ट टैक्स लगा करते थे वो समझते हैं। गुड्स के ऊपर लगने वाले कौन कौन से टैक्स थे। तो देखो, एक चीज़ होती है point of taxation. Point of taxation basically क्या होता है कि गवर्नमेंट ने कहा अगर आप ये करोगे तो हम ये टैक्स लेंगे, अगर आप ये करोगे तो हम ये टैक्स चार्ज करेंगे। तो क्या है, मतलब पॉइंट ऑफ़ टैक्सेशन का मतलब है, जैसे एग्जांपल समझते हैं कि एक गवर्नमेंट ने रूल दिया कि अगर बिना हेलमेट के किसी को हमने देख लिया गाड़ी चलाते हुए तो हम चालान काट देंगे। तो इसका मतलब है किसी बंदे को बाइक चलाते हुए गवर्नमेंट के ऑफिसर ने देख लिया बिना हेलमेट के तो उस पर चालान कट जाएगा। तो ये पॉइंट ऑफ़ टैक्सेशन हो गया कि अगर ये एक्टिविटी आप करते हो तो आपके पास ये टैक्स लग जाएगा, करेक्ट। तो उसी चीज़ को देखते हुए हम लोगों ने यहाँ पर बेसिकली उसी चीज़ को देखते हुए यहाँ पर भी टैक्स के पहले क्या थे, रूलिंग थी कि अगर आप ये करते हो तो ये टैक्स लग जाएगा। तो सबसे पहले क्या है कि अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करते हो, गवर्नमेंट ने कहा देखो अगर गुड्स है, गुड्स अपने आप तो पैदा होते नहीं, गुड्स को मैन्युफैक्चर किया जाता है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि अगर कोई मैन्युफैक्चरर है और मैन्युफैक्चरिंग करता है, मैन्युफैक्चरिंग करता है, ठीक है ना, और इंडिया के अंदर कोई गुड्स बनाएगा तो उसके ऊपर जीएसटी लगे, उसके ऊपर क्या लगेगा, एक्साइज ड्यूटी। उसके ऊपर क्या लगेगा, एक्साइज ड्यूटी। मतलब अगर वो जब कोई भी मैन्युफैक्चरर कोई भी गुड्स मैन्युफैक्चर करेगा इंडिया के अंदर और वो गुड्स एक्साइजेबल गुड्स है, तो उसमें कुछ रूलिंग थी, उसकी डेफिनेशन थी कि एक्साइज ड्यूटी कब लगेगी, अगर कोई बंदा मैन्युफैक्चरिंग करता है इंडिया के अंदर और वो गुड्स एक्साइजेबल गुड्स है। एक्साइजेबल गुड्स का मतलब क्या हुआ, जो कुछ ने गवर्नमेंट ने एक लिस्ट प्रोवाइड करी थी टैरिफ एक्ट की कि इसके अंदर जो जो गुड्स लिखेंगे वो एक्साइजेबल गुड्स है। तो ये कहा गया कि जो भी बंदा इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग करता है और एक्साइजेबल गुड्स को मैन्युफैक्चर करता है तो वो जब अपना सामान किसी को बेचेगा तो उससे एक्साइज ड्यूटी लेगा और हमें डिपॉजिट करेगा। बड़ा सिंपल सा लॉजिक था। तो अब इसका क्वेश्चन आया कि अब मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर को सामान बेच दिया, तो होलसेलर क्या कर रहा है, होलसेलर तो ट्रेडिंग करता है, तो ट्रेडिंग करता है तो वो अपने सीए के पास गया, उसने पूछा सर मुझे कोई टैक्स चार्ज करना है अपने कस्टमर से? उसने कहा नहीं तुझे कोई टैक्स चार्ज नहीं करना क्योंकि तू तो मैन्युफैक्चरिंग कर ही नहीं रहा और डेफिनेशन में कुछ बताया गया नहीं है कि ट्रेडिंग के लिए, करेक्ट है ना। लेकिन इसमें तो गवर्नमेंट का नुकसान हो जाता। गवर्नमेंट का नुकसान क्या हो जाता, गवर्नमेंट का नुकसान ये हो जाता कि गवर्नमेंट को जो ट्रेडर अपना प्रॉफिट कमाता उस पर गवर्नमेंट को कोई शेयर नहीं जाता, करेक्ट है ना। तो इस पे भी गवर्नमेंट ने टैक्स लगाया, कहा कि अगर कोई विद इन स्टेट, बड़ा स्पेसिफाई बोला, विद इन स्टेट सप्लाई करता है विद इन स्टेट सप्लाई करता है तो उसके ऊपर लगेगा वैट। उसे क्या चार्ज करना है? वैट, और वैट चार्ज करके वो सामान को आगे बेचेगा। अब हमारा कोशिश ये होती है, देखो कोशिश हर किसी की ये होती है कि अगर विदाउट टैक्स में किसी चीज को बेच सकूँ तो फायदेमंद है। क्यों? क्योंकि देखो ये होता है कि मान लीजिए कोई प्रोडक्ट मैंने आठ रुपए का खरीदा और मैंने उस पर दो रुपए का अपना प्रॉफिट जोड़ा और उसकी कीमत कर दी दस रुपए। अगर मैं उसे टैक्स के साथ बेचता हूँ, मान लीजिए मेरे को वैट के साथ बेचना पड़ता था पहले, तो दो रुपए जोड़ करके मुझे उस पर बारह रुपए का बेचना पड़ता था। अब मेरी कोशिश क्या होनी चाहिए कि बारह रुपए की बेचने की होनी चाहिए दस रुपए की? मैं हमेशा ये कोशिश करूँगा कि दस रुपए की बेचूं, क्योंकि दस रुपए का बेचूं चाहे बारह रुपए का बेचूं, मेरा प्रॉफिट तो दो रुपए का ही है ना, उस पर तो कोई असर नहीं पड़ रहा। लेकिन अगर मैं दस रुपए का बेचूँगा तो प्रोडक्ट जल्दी बिक जाएगा, क्योंकि सस्ती चीज जल्दी बिकती है। बारह रुपए का बेचूँगा तो थोड़ा डिफिकल्ट है। तो इसीलिए हम लोग सजेशन चाहते हैं कि एज पर द रूल, मतलब रूल्स फॉलो करते हुए टैक्स के बिना ही, टैक्स, टैक्स के बिना ही हम सामान को बेच लें। मैंने सीए से पूछा अपने कि सर मुझे क्या करना चाहिए, मतलब मेरे को बिना विदाउट टैक्स सामान बेचना है तो क्या करना चाहिए? उसने कहा देख मैन्युफैक्चरिंग करता है तो टैक्स तो चार्ज करना पड़ेगा। मैंने कहा सर मैं मैन्युफैक्चरिंग करूँगा ही नहीं। उसने कहा देखो मैं सर मैं ट्रेडिंग करता हूँ। तो उसने कहा कहाँ कहाँ करते हो? तो उसने कहा सर मैं अभी तो देखो आप बताओगे मैं वही कर लूँगा। उसने कहा देखो अगर विद इन स्टेट करोगे तो वैट लगेगा, लेकिन कानून में ये कहीं नहीं लिखा हुआ कि अगर आप ट्रेडिंग करते हो और आउटसाइड द स्टेट करोगे, आउटसाइड स्टेट करोगे तो आपको कोई टैक्स चार्ज करना है। तो आउटसाइड द स्टेट के लिए बोला गया कि गवर्नमेंट, देखो होता क्या है कि गवर्नमेंट एक रूल लाती है, उसको उसको देख कर उसमें लूप होल निकालते हैं बहुत सारे सीए, मतलब उसमें जो भी छोटे छोटे लूप होल निकले होते हैं वो सीए निकालते हैं और अपने क्लाइंट को उसको सजेस्ट करते हैं, उसी से उनकी फीस बनती है बेसिकली। करेक्ट है ना? कंसर्न मतलब वो गलत गाइडेंस नहीं देते, सही गाइडेंस देते हैं, टैक्स प्लानिंग करके देते हैं बेसिकली। करेक्ट है ना? तो उसमें उसमें क्या है कि गवर्नमेंट ने देखा कि भाई आपने ये बोला कि हम आउटसाइड स्टेट चार्ज सामान बेचेंगे, तो गवर्नमेंट ने कहा ठीक है आप बेच लो, और हम आपको बोल रहे हैं कि अगर आप कोई बंदा आज के बाद कोई भी सामान बेचेगा तो वो क्या चार्ज करेगा, सीएसटी। तो बेसिकली क्या है, ऐसे ऐसे टैक्स ऑफ एक्टिविटी करने पर गवर्नमेंट ने टैक्स लगाती गई कि अगर कोई बाहर सामान बेचेगा तो भाई सीएसटी चार्ज करना पड़ेगा। अब देखो हमारी कोशिश क्या होती है, हमारी कोशिश हमेशा ये होती है कि जो हम सामान खरीदे वो विदाउट टैक्स खरीद ले, क्योंकि अगर विदाउट टैक्स में सामान खरीद पाऊँगा तो उसमें मैं अपने प्रॉफिट का मार्जिन बढ़ा सकता हूँ, क्योंकि कोई चीज अगर मुझे विदाउट टैक्स खरीदूँगा तो उसको सस्ती पड़ेगी, तो उसको मैं सस्ता बेच सकता हूँ और अपना प्रॉफिट का मार्जिन भी बढ़ा सकता हूँ। तो कोशिश ये करते हैं, अगर लेकिन गवर्नमेंट ने कह दिया मैन्युफैक्चरर से खरीदोगे तो एक्साइज ड्यूटी देनी पड़ेगी, ट्रेडर से खरीदोगे विद इन स्टेट तो वैट देना पड़ेगा, आउटसाइड द स्टेट से खरीदोगे तो सीएसटी देना पड़ेगा। तो करूँ क्या? तो उसके लिए बोला गया कि भाई एक चीज नजर आई उसमें कि इंपोर्ट के ऊपर कुछ बात नहीं बोली गई कि इंपोर्ट अगर इंडिया के बाहर से खरीद लूं तो कोई टैक्स देना नहीं देना। तो उसके ऊपर भी गवर्नमेंट ने पकड़ा और कहा कि अगर आप कोई इंपोर्ट करता है तो उसको चार्ज, उसके ऊपर चार्ज होगी कस्टम ड्यूटी। तो यहाँ जाके गुड्स पे सभी जगह पे टैक्स लगे, सारी एक्टिविटीज जो होगी वो टैक्स से भरपूर होगी और आप जो भी एक्टिविटी करोगे उसमें कोई ना कोई टैक्स आपको अपने क्लाइंट से चार्ज करना ही पड़ेगा। लेकिन मुझे फिर भी टैक्स नहीं देना तो क्या करना चाहिए? देखो डेफिनेशन में क्या लिखा था कि अगर आप गुड्स बेचते हो तो एक्साइज, अगर गुड्स मैन्युफैक्चर करते हो तो एक्साइज ड्यूटी, गुड्स की ट्रेडिंग करते हो विद इन स्टेट तो वैट, या गुड्स को आउटसाइड the state बेचते हो तो सीएसटी, और गुड्स को इंपोर्ट करते हो तो कस्टम ड्यूटी। तो मैंने ये देखा और मैंने कहा कि यार ये डेफिनेशन में से गुड्स ही हटा दूं अगर, तो भाई मैं गुड्स का कारोबार ही नहीं करता, गुड्स को मैंने गुड्स का कारोबार गुड्स की डेफिनेशन में से गुड्स ही हटा देता हूं। मैं मान लीजिए एडवर्टीजमेंट कंपनी खोल लेता हूं तो कोई तो टैक्स बच गया मैं टैक्स से, क्योंकि डेफिनेशन के लायक आ नहीं रहा हूं मैं उसके अंदर। तो इस चीज को भी पकड़ा गया और गवर्नमेंट ने एक रूल लाया कि अगर कोई सर्विस डिलीवर करेगा किसी को तो उसके ऊपर चार्ज करा जाएगा सर्विस टैक्स, मतलब वो अपने कस्टमर से चार्ज करेगा सर्विस टैक्स और वो हमें पे ऑफ करेगा। तो ये सब चीजें जो थी लग रही थी। अब अगर आपको कोई बिज-, अगर आपको अभी भी टैक्स से बचना है तो एक ही तरीका है कि कारोबार छोड़ो और सैलरी पे आ जाओ, किसी के का, काम करने लग जाओ सैलरी पे, अगर आपको टैक्स से बचना है, क्योंकि कोई ऐसी जगह नहीं जहां पर आप टैक्स से बच सको। फिर 1 जुलाई 2027 में, 17 में एक भूचाल आया और उस भूचाल ने इसको, इस पूरे को तहस नहस कर दिया, इनडायरेक्ट टैक्स को तहस नहस करा और सारे टैक्स खत्म करके एक टैक्स आ गया, that is GST. ये सारा टैक्स, ये सारे चीजें खत्म होने के बाद क्या आया? जीएसटी आ गया। तो अब मेरा को, मैंने आप, मेरे को ये बताने का वजह क्या थी कि भाई मैं क्यों बता रहा हूं आपको, तो मेरे को ये बताने की वजह ये थी कि मैं आपको से क्वेश्चन पूछना चाह रहा था, ये मेरा ऑब्जेक्ट था कि आखिर क्या ऐसी कमियां थी जिसकी वजह से जीएसटी की जरूरत पड़ी। तो पहले हमें पता होना चाहिए कि एक्चुअली में क्या चल रहा था। तो आपको मैं थोड़ा सा टाइम देता हूं, आप ये सोचिए कि आखिर जीएसटी, ये जो चीजें आपने समझी हैं, इसको देख करके आप निकालिए कि आखिर कौन-कौन सी कमियां थी जिनको दूर करने के बाद जीएसटी की, अ, दूर करने के लिए हम लोग जीएसटी को लाए, करेक्ट? तो आप लोग सोचिए इस पे, फिर हम लोग इसके बाद डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो तब तक के लिए बाय बाय।